पिर जहाँ पर मुक्मिन्तुरी योगी आदितना जनसभा को से मुद्ध कर रहे हैं। मोधी जी के नित्रतों में वारती जनता पालिटी की सरकार नकसलबात की समस्या का सवाधान दे रही है। उन्होंने गरीबों के हक को जवरन हड़पने का काम किया। मोजी जी के नित्रतों में हर गरीब के लिए आपने देखा होगा जो काम 60 वर्स में नहीं हो पाया कांग्रिस नित्रतों की सरकार में मोजी जी ने मातर 9 वर्स में 12 करोड गरीबों के घर में सोचाने पहुचा दिया चार करोड गरीबों के घर मक्कान बन गए प्रदानमंत्री आवास बन गए बारा करोड किसानों को प्रदानमंत्री किसान सम्मानिदी का लाब मिल गया बैयो बेनो, दस करोड गरीबों को उज्जुला योजना का रुसोई गैस का कनेक्शन मिल गया चार करोड गरीबों के घर में विजली का कनेक्शन भी पहुँच गया और अब तो हर घर नल योजना को भी पहुँचानी की तैयारी हो रही है अगर यहां पर राजस्तान में इपीजेपी की सरकार होती भाईो बेनो अब तक हर घर मलकी यूजना हर घर तक मौच गई होती बैयों बेनो यार राजिस्तान में पांच वर्ष से पहले जब स्रीमती व सुंद्रा राजे जी के नित्रत्यों की सरकार थी विकास दिखता था विकास होता था जन सुनुआई होती थी दुर्भाग्य से सरकार गई हुए, और यहां पर कॉंग्रेश नित्र-थ्यो की सरकार आने के बाद क्या हो जाए आजए विकास मैं आगे नहीं सरकार। आर्थिक प्रगति मैं आगे नहीं है। आज जरत्तान किस में आगे है। भरश्लाचार में नंबर एक है। से महईद हो समंधि अपराद में नमबर एक हो साई वर अपराद में नमबर एक पर एंधर सवंदिक बिजली दर में नमबर एक पर हो परनन सब्साब मेंगा राजस्तान में विकुड़ा है महाईbr anchor स्थ के साथ खिल खेवर करने और टे पर लीक करने में में बी नमबर एक है कि मंडी टैक्स के लावा गुंडा टैक्स में भी नमबर एक है और भाइयो बैलों यहां पर नए नए माफिया पैदा हो गए हुआ कोई भू माफिया कोई खनन माफिया को ऊप कोई गौत तसकर माफिया और वह योगे नो इनी तसकरों के लिए नी माफियाओं के लिए हम यूपी में बुर्डोजर लेके आये हैं और इसलिए भाईयो वैनों आज में आपके पास आयों आपसे कहने करें यह सरकार विकास भी नहीं करा सकती एह सरकार गरीबों का कल्यार्रि नहीं कर सकती एह सरकार यहां पे उपत्रब्यों पर और कर्फ्यू पर भी कंट्रॉल नहीं कर सकती है देखो यूपी में पिसले शाड़े च्छे वर्स से बीजेपी की सरकार है और जिस उत्तर प्रदेश में उससे पहले हर दूसरे दिन दंगा होता था शाड़े च्छे वर्स में एक भी दंगा नहीं हुआ है आज यूपी में दंगा नहीं होता है आपने देखाओ यहां कन्यादा तेली की हत्या कर दी गई थी कैसे निर्मम बरबर हत्या हुई थी बेटियों के साथ किस प्रकार का ब्यवहार हो रहा है कैसे हो रहा है और कॉंग्रेस के नेता बहुत सारे मामलों में स्वें सनलिप्त पाये जाते हैं इसलिए बायों बेना अगर इन सब घटनां से मुक्ती चाहिए परव और तेवार सांथिपूर्ण तरीके से मनाए जा सके सरकार तुष्टिकर्ण की नीती पर नचल करके हर गरीब के लिए हर किसान के लिए हर नौजवान के लिए हर मैला के लिए पूरे मजबूती के साथ उनके हितों के लिए कारे करने वाली हो सके और साथ साथ आपकी आस्ता का सम्मान करने वाली भी हो सके आप मुझे एक बाद बताइए kongres 60 वर्स तक फियत्या में राम मंदिर का नहीं ने किया क्या किक एक कर भी नहीं सकते हैं तो kongres तो अपने अपने समस्या है भै जो बहुनों ये समस्या है देश की समस्या का नाम Congress है और अगर देश की समस्या का समयधान करना चाहते है तो Congress को भड़ा दीजे समाफक्त कर दीजे वाईोगे लो देश समख्रादान समस्यां उसे मुक्त हो जाए गा आ मैंने पहले भी कह जब तक Congress थी तो इसमस्या का समाधान तो नहीं करते थे लेकिन हमारी आस्ता के साथ खिलवाड करते थे बोलते थे राम और कृष्ण तो हुए ही नहीं अब बताओ हम यहां पे संबोधन में राम राम सा कहते हैं हमारे पुर्वजु ने हमें यहीं सिखाया है जब मिलेंगे तो राम राम बोलेंगे जब घर में कोई पवित्र कारिक्रम होगा तो अखंड रामेन का पाड़ मिठाएंगे और जब अंतिम यात्रा होगी तो भी राम नाम सत्य है कहे करके ही यात्रा निकलेगी राम के साथ जिस हिंदुस्तान के नागरिक का ये सम्माद ये संबंद हो उस हिंदुस्तानी से कहते हैं कि राम हुए ही नहीं ये तो हमारे धर्मों के स्टित्व पर प्रस्न खड़ा करने जैसा पाप था और तब भी हम कॉंग्रेस को प्रदास्त करते हैं और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ मोदी जी प्रदान मंत्री बने और उत्तरव्रदेस में भी जैसे इस सरकार आई समस्या का समाधान हो गया आज रिद्या में राम अंदिर बन रहा है ना आज बन रहा है ना अब तो कोई संदे नहीं है ना कोई संदे भायो बेनो मैं आपसे एपील करने के लिए आऊ हूँ देखे स्वरूब सिंग कारा जी को भारती जनता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके आपके बीच उतारा है फुल टाइमर है आपके लिए हर समय सेवा के लिए तयार है जनता जनार्दन की सेवा के लिए तयार है भायो बेनो उनके लिए बावा गरीब नाज्जी का या पावन छेत्र जो माई की क्रपा से बहुत संब्रद साली होने जा रहा है उसके लिए उस सेवा करने के लिए आपके बीच आये है और भारती जनता पार्टी ने अपने गयों के तारेकरता को इसलिए आपके बीच उता रहा है जो को हमें इत्यास की गल्पियों से समथ सीखना है